My dear students, IIT JEE mains और एडवांस में अभी हाल ही के जो क्वेश्चन पेपर्स आए उनमें हमने देखा है फिजिक्स में क्वेश्चंस में Taylor Series का जो इस्तेमाल है, Taylor Series का इस्तेमाल एकदम से बढ़ गया है। तो इस वीडियो में हम थोड़ा सा Taylor Series के बारे में यहाँ पर डिस्कस करने जा रहे हैं, ठीक है। तो Taylor Series क्या होती है? फर्स्ट ऑफ ऑल तो a Taylor Series expresses a function, a Taylor Series expresses a function fx as a series expansion, as a series expansion. तो सपोज करिए कि हमने एक फंक्शन लिया fx is equal to e की पावर x, ठीक है। तो e की पावर x को हमें एज अ सीरीज एक्सपेंशन उसका करना है। तो e की पावर x का जो सीरीज एक्सपेंशन होता है इन द Taylor Series वो क्या होता है? One plus x plus x square upon factorial two plus x cube upon factorial three and so on. Factorial two की वैल्यू टू होती है, फैक्टोरियल थ्री की वैल्यू सिक्स होती है। तो ये e की पावर x का जो भी सीरीज एक्सपेंशन है ये है कहाँ से आता है? Taylor Series से आता है। तो इस सीरीज का हम फिजिक्स में कहाँ पर इस्तेमाल करते हैं, कैसे इस्तेमाल करते हैं, उसके लिए हमने एक सिचुएशन यहाँ पर ली है। तो जो सिचुएशन हम यहाँ पर ले रहे हैं वो क्या है? Consider a small ball that is dropped from rest. एक बॉल को हमने इनिशियल वेलोसिटी जीरो के साथ उसको हमने ड्रॉप किया, तो हम जानते हैं कि वो ग्रेविटी में गिरती है। If air drag is taken into account, इसका मतलब हम ग्रेविटी के अलावा यहाँ पर और एयर ड्रैग को भी यहाँ पर इंक्लूड कर रहे हैं। And if the air drag force is proportional to the velocity, ठीक है, तो ड्रैग फोर्स को हमने किससे रिप्रेजेंट किया? एफ डी से। F D is equal to कितना? माइनस बी वी, ओके। तो v is the velocity, F D is the drag force. Minus क्यों आ रहा है? क्योंकि जो ड्रैग फोर्स होता है उसका डायरेक्शन वेलोसिटी के अपोजिट होता है, माइनस डायरेक्शन को यहाँ पर बता रहा है। तो और बी क्या है? B is a drag coefficient, B is a drag coefficient. Drag coefficient जो होता है वो ऑब्जेक्ट के साइज पर, ऑब्जेक्ट के शेप पर डिपेंड करता है, ठीक है। तो B is the drag coefficient, okay. और अगर हम ड्रैग फोर्स को भी इंक्लूड कर लेते हैं, ड्रैग फोर्स को भी इंक्लूड कर लेते हैं, किसके साथ? ग्रेविटी के साथ। फॉर एग्जांपल हम जानते हैं कि अगर हम ड्रैग फोर्स को जीरो लेते हैं, ड्रैग फोर्स को कितना लेते हैं? जीरो, और सिर्फ एम जी ही लेते, तो हम जानते हैं कि वेलोसिटी टी टाइम पे किसके बराबर होती है? वेलोसिटी टी टाइम पे बराबर होती है यू माइनस जी टी के। This we all know. Velocity at any time t is represented by u minus g t when drag force is zero. अगर हम ड्रैग फोर्स को भी इंक्लूड करेंगे तो फिर वेलोसिटी टाइम टी पे कितनी निकल के आती है? Minus m g upon B. Minus इसलिए क्योंकि हमने उसको गिराया है, ठीक है। वेलोसिटी का डायरेक्शन क्या है? नेगेटिव। वेलोसिटी का डायरेक्शन क्या है? नेगेटिव, इसलिए माइनस साइन, तो minus m g by B और ब्रैकेट्स में वन माइनस ई की power minus b t upon m. तो आप देखिए जब ड्रैग फोर्स जीरो होता है तो वेलोसिटी इक्वल सिंपल है, यू माइनस जी टी है, लेकिन अगर हम ड्रैग फोर्स भी इंक्लूड कर रहे हैं उसके अंदर तो वेलोसिटी का एक्सप्रेशन क्या आ रहा है? Minus m g by B one minus e की power minus b t by m. अब यहाँ से अपनों को लिमिटिंग केसेस बनाने हैं। लिमिटिंग केसेस बनाने का मतलब है कि अगर अपन ड्रैग फोर्स को बिल्कुल नेग्लिजिबल कर दे, ड्रैग फोर्स को बिल्कुल नेग्लिजिबल कर दे, तो वो, वो एक्सप्रेशन ड्रैग फोर्स को बिल्कुल नेग्लिजिबल करने पर क्या होना चाहिए कि ये वाला एक्सप्रेशन इसके अंदर कन्वर्ट हो जाना चाहिए। एक बार फिर से देखिएगा, जैसा मैंने आपको बताया कि लिमिटिंग केसेस हम यहाँ पर Taylor Series के यहाँ पर काम में ले रहे हैं। इसका मतलब लिमिटिंग केस का मतलब अगर हम इस एक्सप्रेशन के अंदर ड्रैग फोर्स को बिल्कुल नेग्लेक्ट करें तो फिर वो एक्सप्रेशन v बराबर u minus G T आ जाना चाहिए। अब वो कैसे आएगा, तो e की power minus B T upon M का हमें सीरीज एक्सपेंशन करना है। E की power minus B T M का, बी टी बाई एम का सीरीज एक्सपेंशन कैसे करेंगे, यूजिंग दिस फॉर्मूला, e की पावर x बराबर one plus x plus x square by two से। तो देखिए अगर हमारे पास e की पावर x हमने कितना लिखा, one plus x plus x square upon two और सम अदर टर्म्स जो हायर ऑर्डर टर्म्स वो भी वहाँ पर है। तो e की power minus B T upon M, e की power minus B T upon M क्या बनेगा, one minus B T upon M, ठीक है, plus plus minus B T upon M का होल स्क्वायर और some higher order terms. If B T by M, if B T by M is less than less than one, अब इसमें हम एक कंडीशन पुट कर रहे हैं। हमने क्या कहा, ड्रैग फोर्स को बिल्कुल नेग्लेक्ट करना है, इसका मतलब ड्रैग कोएफिशिएंट बिल्कुल नेग्लिजिबल होना चाहिए। इसका मतलब बी टी बाई एम क्या होना चाहिए, वन से बहुत ही कम। तो अगर B T by M one से बहुत कम होगा तो आप देख सकते हैं कि ये अप्रॉक्सीमेटली कितना आ जाएगा, approximately one minus B T upon M के बराबर आ जाएगा। जो हायर ऑर्डर टर्म्स होगी वो बिल्कुल नेग्लिजिबल होगी। तो we will get one minus E की power minus B T by M. और इन वी टी कितना था, हमें वी टी मिला था minus M G by B, फिर था वन माइनस ई की power minus B T upon M. तो ई की power minus B T upon M के सीरीज एक्सपेंशन से हमको क्या मिल रहा है, देखिए minus M G upon B one minus, अभी देखिए इसको हम उतना पुट कर रहे हैं, मतलब one minus B T upon M put करें अगर, तो one minus B T upon M put करें तो हमें क्या मिलना चाहिए, वन माइनस वन यानी कि जीरो माइनस माइनस प्लस, तो we are getting M G by B into into B T upon M into B T upon M. M से एम भी कैंसिल, बी से बी भी cancel, and we are getting the result minus G T. This means अगर हम <clears throat> चीज़ों को जनरलाइज करना चाहते हैं तो पहले उसको हमें नेग्लेक्ट नहीं, पहले उसको इंक्लूड करना है। इंक्लूड करके जो भी एक्सप्रेशन हमें मिलता है यूजिंग टेलर थ्योरम हम उसका एक स्पेशल केस बना सकते हैं। और ये क्वेश्चंस में क्योंकि काफ़ी काम भी आता है। और ये क्या थी, one of the, uh, most, uh, famous Taylor Series है, one of the most well known Taylor Series है। इसके अलावा Taylor Series साइन की होती है, कोसाइन की होती है, L N one plus x की होती है, और ये सभी सीरीज हमारे फिजिक्स के IIT JEE paper में काम आती है। तो इस वीडियो में हम सिर्फ इतना ही डिस्कस कर रहे हैं। अब बाकी जो सीरीज है आप एक बार देखें, कमेंट सेक्शन में उनके बारे में लिखें जो भी आप चीज़ें जानते हैं। Thank you very much.